विश्वमोहन को अपने साथ जोड़ लेते हैं। कमोडिटी मार्केट की ओपनिंग कैसे हो रही है एक बार जरा उनसे ये पता कर लेते हैं। विश्वमोहन, बताइए जरा मार्केट सेट टेन में कमोडिटी की ओपनिंग क्या कह रही है।
कमोडिटी 10 बजे 10 मिनट में आपका स्वागत है। सबसे पहले बात कर लेते हैं एग्री मार्केट में आज कहां पर सबसे ज्यादा हलचल है। 10 बड़ी कमोडिटी, वहां पर क्या खबरें हैं, किस तरह की कल क्लोजिंग हुई थी, ये भी आपको अपडेट दे दे। जीरा 25,500 के आसपास है, कल साढ़े तीन परसेंट की गिरावट दिखी थी। आज शुरुआती कारोबार में हल्की सुस्ती दिख रही है, लेकिन अभी भी भाव इसी के आसपास में जीरा मार्च वायदा का है। जीरे के बाद बात करते हैं हल्दी की, तो हल्दी में निचले लेवल पर फिर से खरीदारी यहाँ पे लौटी है। मुनाफा वसूली जो दिख रही थी वो वापस से खरीदारी में बदली है, क्योंकि मार्केट में सप्लाई कम है, उसका फायदा मिल रहा है। और ग्राउंड पर हमने कई कारोबारियों से बात भी की थी, तो यील्ड भी कम है, उत्पादन भी कम रहने का अनुमान है, उसका फायदा हल्दी को मिलेगा, तो लोअर लेवल पे इसलिए बाइंग लौटती है। धनिया की अगर बात करें तो यहां पर हफ्ते भर में साढ़े तीन परसेंट की गिरावट आ चुकी है, 7,550 के आसपास है और आज बेहद सीमित दायरे में कारोबार है, लेकिन हल्की तेजी यहां पर आज दिख रही है। ग्वारसीड और ग्वारगम, इन दोनों में लगातार गिरावट दिख रही है। बड़ी गिरावट के बाद 10,000 के नीचे ग्वारगम में लोगों का रुझान बढ़ा है, इस साइकोलॉजिकल लेवल के अब ऊपर आ चुका है निचले लेवल पे खरीदारी से। ग्वारसीड की बात करें तो ग्वारसीड में भी हल्की खरीदारी कल दिखी थी, आज भी मामूली तेजी दिख रही है, 5,200 रुपए के ऊपर ग्वारसीड का वायदा ट्रेड कर रहा है। कैस्टर की बात करें तो कैस्टर में 5,800 के आसपास यहां पर है, यहां पर भी खरीदारी का ट्रेंड वायदा में भी वापस से दिख रहा है और हाजिर में तो लगातार यहां पे खरीदारी धीरे-धीरे बढ़ी रही है। कैस्टर के बाद सनफ्लावर ऑयल की बात करें तो यहां पर दायरे में कारोबार हो रहा है, 845 रुपए के आसपास हल्की तेजी यहां पर दिख रही है। कपास और कपास खली कल के सत्र में हल्की तेजी यहां पर दिखी, रिकवरी की कोशिश हो रही थी, 2450 तक कपास खली गया और पंद्रह सौ पचास, चौदह सौ पचासी रुपए के आसपास एनसीडीएक्स पर कपास का अप्रैल वायदा गया था। तो ये अपडेट कपास और कपास खली को लेकर। लेकिन मेंथा ऑयल में लगातार यहां पर अब बिकवाली दिख रही है, हालांकि मार्केट में सप्लाई जरूर कम है, लेकिन वायदा में यहां पर लगातार कमजोरी का रुख है, या कह सकते हैं कि यहां मुनाफा वसूली दिख रही है। अब नौ सौ रुपए के नीचे मेंथा ऑयल का वायदा ट्रेड कर रहा है। चलिए हमारे साथ tradebulls securities से भाविक पटेल भी है। भाविक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले बात हल्दी की कर लेते हैं। हल्दी में वापस से खरीदारी लौट रही है, क्या खरीदारी करनी चाहिए क्या 15,000 के आसपास?
गुड मॉर्निंग विश्वमोहन जी। जी ज़रूर से। एक्चुअली हमने दो दिन से जीरा, धनिया और जो स्पाइस कॉम्प्लेक्स में है वो जीरा की सेलिंग प्रेशर की वजह से प्रेशर दिखा रहा था। बट अगर जैसे आपने भी बताया और ग्राउंड रिपोर्ट पे भी देखा है तो अगर हल्दी की बात करें तो अभी भी जो अराइवल है कम है। इनफैक्ट इस बार एक्सपेक्टेशन भी है कि यील्ड कम है, मुझे लग रहा है कि प्राइस वापस से ऊपर जा सकते हैं। तो कोई भी डिप मिलता है अराउंड 14,750 के करीब तो बाय कर सकते हैं 15,200 के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रख सकते हैं 14,500 का।
जीरे में क्या करना चाहिए, क्या वैल्यू बाई है क्या पच्चीस पाँच सौ के आसपास में भाविक?
अ, देखिए वैल्यू बाइंग तो अभी भी मुझे नहीं लग रही, हालांकि एक थोड़ा ओवरसोल्ड है, बट मुझे लग रहा है कि अभी भी जिस हिसाब से इस बार बम्पर क्रॉप है और जो डिमांड है वो अभी इतनी डिमांड डोमेस्टिक है नहीं, तो मुझे नहीं लग रहा कि बहुत तेजी आ सकती है। मे बी यहाँ से और चौबीस हज़ार पाँच सौ के करीब अगर आता है तो वहाँ से वैल्यू बाइंग हो सकती है, बट डेफिनेटली यहाँ से शॉर्ट नहीं कर सकते। बट अगर यहाँ से और एक हज़ार रुपये की करेक्शन आती है तो बाय कर सकते हैं।
ओवरसोल्ड जोन में है तो यहाँ पे आपको शॉर्ट नहीं, नई शॉर्ट पोजीशन बनाने से बचना चाहिए, लेकिन खरीदारी, नई खरीदारी के लिए भी आप यहाँ पर रुके, चौबीस पाँच सौ का लेवल दिखे वहां पर एंट्री करें। धनिया में क्या करना चाहिए भाविक, आपको क्या लग रहा है धनिया और नीचे आ सकता है क्या? कल एक एक्सपर्ट ग्राउंड के बता रहे थे कि सात हज़ार से सात हज़ार दो सौ का लेवल लंबी अवधि के लिए बेहतर होगा। टेक्निकली चार्ट के हिसाब से आपको कैसा दिख रहा है धनिया यहाँ पर?
अ, देखिए धनिया में भी हमने देखा था कि एक अच्छी खासी अ, रैली के बाद थोड़ा बहुत करेक्शन एक्सपेक्टेड था जो आ चुका है। मुझे लग रहा है कि यहाँ से अगर ज़्यादा से ज़्यादा नीचे का करेक्शन देखें तो सेवेंटी थ्री फिफ्टी तक है, बट जैसे फंडामेंटल अगर देखें तो फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे, इस बार की जो क्रॉप है काफ़ी कम है और अगर डिमांड अगर आगे जाके आती है, मुझे लग रहा है कि धनिया I think सारे स्पाइस कॉम्प्लेक्स में आउट परफॉर्म करेंगे। तो ये भी मुझे लग रहा है कि करंट मार्केट प्राइस भी अच्छा है बाय करने के लिए, तो करंट मार्केट प्राइस से भी आप बाय कर सकते हैं सेवेंटी सेवन हंड्रेड के टारगेट के लिए, अ, एक से एक हफ्ते के लिए, और स्टॉप लॉस रख सकते हैं सेवेंटी फोर फिफ्टी का।
लेवल पे भी बाई करें, अगर रिवॉर्ड बेहतर चाहिए, रिस्क कम लेना है तो नीचे भी वेट आप यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि जो रकबा है पिछले साल के मुकाबले 50% से भी ज़्यादा कम है। अब भाविक ग्वारसीड ग्वारगम की बात करते हैं, दस हज़ार के आसपास अभी भी है, काफ़ी ऊपर से देखें तो अभी काफ़ी कमज़ोर हो चुका है ग्वारगम। कब तक ये तेजी लौटेगी और इन स्तरों पर क्या करना चाहिए ग्वारसीड ग्वारगम दोनों में ही?
अ, देखिए टेक्निकली अभी भी वीक ही लग रहा है। फंडामेंटली हम देखें तो प्रॉब्लम ये है कि डिमांड जो है वो आ नहीं रही है, तो उसकी वजह से प्राइसेस जो है वो कमज़ोर है। हालांकि इस बार जो क्रॉप की यील्ड है वो भी एक्सपेक्टेशन कम है, बट वो प्राइस में दिख नहीं रही है। तो मुझे लग रहा है कि ओवरऑल जब तक I think गुआर सीड की बात करें तो फिफ्टी फोर हंड्रेड के ऊपर नहीं जाता तब तक सेल ऑन राइस की रणनीति रखनी चाहिए। तो मैं कंफर्टेबल नहीं हूँ यहाँ से बाय करने के लिए। अभी भी मुझे लग रहा है नीचे फिफ्टी वन फिफ्टी से पाँच हज़ार का लेवल आ सकता है, वहां से एक बार बाय कर सकते हैं। तो कोई भी उछाल मिलता है आज के दिन फिफ्टी थ्री हंड्रेड के करीब तो शॉर्ट कर सकते हैं फिफ्टी वन, फिफ्टी टू हंड्रेड के टारगेट के लिए, और स्टॉप लॉस रख सकते हैं फिफ्टी थ्री थर्टी का। और सेम वे गुआर में गम में भी देखें तो दस हज़ार के नीचे है, यहाँ से थोड़ा बहुत मुझे लग रहा है कि वैल्यू बाइंग आ सकती है, क्योंकि पहले भी हमने देखा है नौ हज़ार नौ सौ से दस हज़ार का एक अच्छा बेस बन चुका है। तो गुआर गम में मेरी बाइंग की रिकमेंड होगी दस हज़ार तीन सौ के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रहेगा नौ हज़ार नौ सौ पचास का।
यानी दोनों में बिकवाली की सलाह, यहाँ पर आपको जो बाउंस बैक दिखेगा, उछाल दिखेगा, वहां पर बेचकर ही जाए। ग्वारसीड आपको खरीदना है तो पाँच हज़ार से इक्यावन सौ के बीच का जो रेंज दिखेगा वहां पर आप नई एंट्री करें, फिर लंबी अवधि का आप नजरिया रख सकते हैं। भाविक अब बताइए कपास खली में कल हल्की रिकवरी दिख रही थी, आज फिर से दबाव दिख रहा है, वापस से चौबीस सौ की तरफ आ रहा है, क्या और गिरेगा क्या यहाँ से?
अ, देखिए ओवरऑल अगर अ, ये अगर हम देखें कपास में भी और कॉटन में भी तो थोड़ी यहाँ पे हल्की गिरावट है, तो उसकी वजह से कपास खली में भी अभी दिख रहा है कि थोड़ी बहुत हल्की गिरावट है। बट एक अच्छा पॉजिटिव फैक्टर ये है कि 2430 2420 का जो सपोर्ट है वो ब्रेक नहीं कर रहा है, ल- अब लाल अब लगातार वहां से ही एक हम थोड़ा बहुत उछाल देख रहे हैं। मुझे लग रहा है कि वो अच्छे एक लेवल है बाय करने के लिए, तो थोड़ा भी आज 2450 के करीब आता आता है तो बाय कर सकते हैं पच्चीस सौ के टारगेट के लिए और चौबीस सौ बीस का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। मेजर सेलिंग मुझे लग रही है जब चौबीस सौ के नीचे जाएगा तो ही मेजर सेलिंग दिखेगी।
भाविक, फटाफट से गोल्ड सिल्वर में बताइए, काफी गिरावट आ चुकी है, क्या करना चाहिए इन दोनों काउंटर में आज?
गोल्ड में मेरा थोड़ा कॉन्ट्रेरियन कॉल रहेगा, बाय कर सकते हैं अप्रैल वायदा सिक्सटी वन थ्री हंड्रेड के करीब सिक्सटी वन फाइव फिफ्टी के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस रख सकते हैं सिक्सटी वन वन फिफ्टी का। चांदी में अभी भी मुझे लग रहा है गिरावट रहेगी, तो चांदी बेच के जा सकते हैं सिक्सटी नाइन सेवन फिफ्टी के करीब सिक्सटी नाइन थाउजेंड के टारगेट के लिए और सेवेंटी थाउजेंड टू फिफ्टी का स्टॉप लॉस रख सकते हैं।
कि चांदी अभी भी बेचनी है और गोल्ड यहाँ पे खरीद सकते हैं। शुक्रिया भाविक, फटाफट से आपने एग्री और नॉन एग्री मार्केट का पूरा आउटलुक बता दिया। चलिए अब आगे आपके लिए इक्विटी मार्केट का अपडेट लेकर आएंगे।